बहुत समय पहले की बात है, एक शिल्पकार एक मूर्ति बनाने के लिए किसी जंगल में पत्थर ढूँढने के लिए गया। वहाँ उसे मूर्ति बनाने के लिए एक बहुत अच्छा पत्थर मिल गया। वो पत्थर लेके वापस घर आते वक्त रास्ते में से एक और पत्थर साथ उठा लाया। घर आकर उसने अच्छे वाले पत्थर को मूर्ति बनाने के लिए हथौड़ी और छेनी से उस पत्थर पर कारीगरी करने लगा। जब शिल्पकार की हथौड़ी और छेनी से पत्थर को चोट लगने लगी तो पत्थर ने दर्द से कराहते हुए शिल्पकार से बोला, अरे भाई, मेरे से यह दर्द सहन नहीं होता, ऐसे तो मैं बिखर जाऊंगा, तुम किसी और पत्थर की मूर्ति बना लो ना प्लीज़। इस पत्थर की बात सुनकर शिल्पकार को दया आ गई। उसने उस पत्थर को छोड़कर दूसरे पत्थर की गढ़ाई करना शुरू कर दिया। दूसरे पत्थर ने कुछ भी नहीं बोला। शिल्पकार ने थोड़े ही समय में एक प्यारी सी भगवान की मूर्ति बना दी। पास के गांव के लोग तैयार मूर्ति को लेने के लिए आए। मूर्ति को लेकर निकलने वाले थे, लेकिन उन्हें ख्याल आया कि नारियल को फोड़ने के लिए भी उन्हें एक पत्थर की ज़रूरत पड़ेगी। तो वहाँ पर रखा पहले वाला पत्थर भी उन्होंने अपने साथ ले लिया। मूर्ति को ले जाकर उन्होंने एक मंदिर में सजा दिया। पहले वाले पत्थर को भी उसके सामने रख दिया। मंदिर में जब भी कोई व्यक्ति दर्शन करने के लिए आते, मूर्ति पर फूल माला चढ़ाते, दूध से नहलाते और उसकी पूजा करते और सामने वाले पत्थर पर नारियल फोड़ते हैं। अब पहले वाले पत्थर को हर रोज़ दर्द सहन करना पड़ता था। उसने मूर्ति वाले पत्थर से कहा, अरे भाई, तुम्हारे तो मज़े हैं, रोज़ फूल माला से सजते हो, रोज़ तुम्हारी पूजा होती है, मेरी तो किस्मत ही ख़राब है, रोज़ लोग नारियल फोड़ते हैं और, और मेरे को दर्द सहन करना पड़ता है। पहले वाले पत्थर की बात सुनकर मूर्ति वाले पत्थर ने कहा, देख दोस्त, अगर उस दिन तूने शिल्पकार के हाथ का दर्द सहा होता तो आज तुम्हें यह दिन नहीं देखना पड़ता और तुम मेरी जगह होते। लेकिन तुमने तो थोड़े से दर्द, थोड़े से समय के दर्द को ना सहकर आसान वाले रास्ते को चुना। अब तुम इसका नतीजा भुगत रहे हो। इस कहानी से दोस्तों हमें शिक्षा मिलती है कि हमारे जीवन में भी कई कठिनाइयाँ आती हैं, बहुत सारा दर्द भी हमें झेलना पड़ता है, लेकिन हमें इनसे डरकर पीछे नहीं हटना है, इनका डटकर मुकाबला करना है। यह विपरीत परिस्थितियाँ हमें और ज़्यादा मजबूत बनाएंगी, जिससे हम अपनी मंजिल के और ज़्यादा करीब पहुंच जाएंगे। तो दोस्तों बस यही थी हमारी आज की कहानी। ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।